Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. So friends, आज हम बात करने वाले हैं 2022 की सबसे बड़ी CHO वैकेंसी के बारे में। यहाँ पर आप वैकेंसी की NOTIFICATION देख सकते हैं, आ चुकी है ऑफिशियल वेबसाइट पर। 5505 पोस्ट यहाँ पर निकाली गई हैं। तो फ्रेंड्स, पूरी अपडेट को हम इस वीडियो में कवर करेंगे और आपको पूरी जानकारी इसमें हम प्रोवाइड करेंगे। तो अगर अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फ्रेंड्स, चलते हैं अपडेट की तरफ। सबसे पहले यहाँ पर हम वैकेंसी टेबल पर ही नज़र डाल लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दिया गया है सबसे पहले सीरियल नंबर, फिर यहाँ पे पोजीशन नेम दिया गया है, कौन सी पोस्ट है, कैटेगरी वाइज यहाँ पर डिटेल्स दी गई हैं कि इस कैटेगरी में कितनी वैकेंसीज हैं, नंबर ऑफ वैकेंसीज यहाँ पर टोटल दी गई हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यू आर में 2202, ई डब्ल्यू एस में 550, ओ बी सी में 1486, ई डब्ल्यू एस सी में 1157, एस टी में 110 वैकेंसी यहाँ पर निकाली गई हैं। टोटल 5505 वैकेंसी जो है CHO की रहने वाली हैं और 221 वैकेंसी जो है CHO की इसमें रिजर्व रहेंगी पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स के लिए। अब हम यहाँ पर देखते हैं जो ये NOTIFICATION निकाली गई है कहाँ से निकाली गई है। यह NOTIFICATION NHM UP की तरफ से यहाँ पर निकाली गई है। NHM UP से CHO की वैकेंसी की NOTIFICATION आ चुकी है। ऑफिशियल वेबसाइट पर NOTIFICATION आपको मिल जाएगी। Official website U P N H M dot G O V dot in है। यहाँ पर आपको एडवर्टीजमेंट नंबर दे दिया गया है। डेट आप देख सकते हैं 19/7/2022 को NOTIFICATION निकाली गई है। ऑनलाइन एप्लीकेशन आपको यहाँ पर सबमिट करना है। सबसे पहले 4 मंथ्स का जो आपका सी सी एच एन का ट्रेनिंग होगा, उसके बाद आपका फाइनल एग्जाम कराया जाएगा। उसको क्वालिफाई करने के बाद आपको सब हेल्थ सेंटर पर CHO की पोस्ट दी जाएगी। तो यहाँ पर जो पाँच छः पाँच सौ पाँच वैकेंसी निकाली गई है, इसकी जो है डिटेल यहाँ पर आपको देखने को मिल चुकी है। पोजीशन नेम वगैरह सारा यहाँ पे दिया गया है। टोटल 5505 पदों पर वैकेंसी यहाँ पर रहेंगी। अब हम बात करें इंपॉर्टेंट डेट्स की, तो इंपॉर्टेंट डेट्स में आपका आवेदन जो है स्टार्ट हो चुका है, यानी ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुका है। 20 जुलाई 2022 से सुबह 11 बजे से यह फॉर्म स्टार्ट हो चुका है। इसकी लास्ट डेट जो रखी गई है वो 9 अगस्त 2022 नाइट के 12 बजे, मिड नाइट 12 बजे तक आप आवेदन कर सकते हैं, एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो जो भी एलिजिबल कैंडिडेट्स हैं वो यहाँ पर इसी डेट के बीच में फॉर्म जो है भर दें। उसके बाद यहाँ पर इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं। अगर आपके पास कोविड नाइन्टीन का सर्टिफिकेट है तो वो आपको अपलोड कर देंगे, उससे आपको ही जो है बेनिफिट मिलने वाला है। मिनिमम क्वालिफिकेशन मार्क्स वगैरह दिए गए हैं। क्वालिफिकेशन की बात करें कि कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, कैसे, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर आपने जीएनएम किया है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, बिल्कुल अप्लाई करें। BSC नर्सिंग है तो भी अप्लाई कर सकते हैं, पोस्ट बेसिक BSC नर्सिंग है तो भी अप्लाई कर सकते हैं। इससे पहले जो 4000 CHO की वैकेंसी निकाली गई थी यूपी NHM में, उसमें जीएनएम को अलाउ नहीं किया गया था। फाइनली यहाँ पर जो है जीएनएम वाले कैंडिडेट्स भी अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही में किसी भी स्टेट के कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं, बशर्ते उनके पास यूपी नर्सेज मिडवाइफ्स काउंसिल का रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। डेट ऑफ सबमिशन जो रहेगी ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म की, उससे पहले का या उस टाइम तक का रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, फिर वो चाहे यूपी के कैंडिडेट्स हों या अदर स्टेट के कैंडिडेट्स हों। एज लिमिट की बात करें तो एज लिमिट आपकी 20 जुलाई 2022 को 35 साल से अधिक नहीं होनी चाहिए, 35 ईयर से अधिक नहीं होनी चाहिए। सैलरी की यहाँ पर इंफॉर्मेशन दे दी गई है, यहाँ पर आप सैलरी की इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। दस हज़ार रुपये पर मंथ आपको स्टाइपेंड दिया जाएगा जब आपकी ट्रेनिंग रहेगी चार मंथ की सी सी एच एन की ट्रेनिंग के टाइम पे, और उसके बाद जो आप ज्वाइनिंग करेंगे तो पैंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये यानी कि thirty five thousand five hundred rupees per month आपको सैलरी मिलेगी, जिसमें कि ट्वेंटी थाउजेंड फाइव हंड्रेड आपको पर मंथ सैलरी रहेगी और फिफ्टीन थाउजेंड आपको पर मंथ इंसेंटिव दिया जाएगा परफॉर्मेंस बेस पर। उसके बाद यहाँ पर टू पॉइंट फाइव जीरो लाख का आपको श्योरिटी बॉन्ड भी फिलअप करना है। ये श्योरिटी बॉन्ड आपको ट्रेनिंग में जब ज्वाइनिंग करेंगे उस टाइम पर आपको देना होगा। हंड्रेड रुपीज़ स्टाम्प पेपर पर आपका ये जो है श्योरिटी बॉन्ड रहने वाला है, जिसमें कि आपको मेंशन करना है कि आप मिनिमम थ्री ईयर्स आप सर्विस देंगे as a C H O health wellness centre पर, जहां पर आपकी ज्वाइनिंग होगी। उसके बाद यहाँ पर इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन दे दिए गए, फिलिंग एप्लीकेशन फॉर्म, कैसे आपको फॉर्म फिल करना है इसकी जानकारी दे दी गई है। कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट रहेगा आपका, सीबीटी यानी कि ऑनलाइन बेस्ड टेस्ट रहेगा यहाँ पर कंप्यूटर बेस्ड, जिसमें कि आपके हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे हंड्रेड मार्क्स के। एक नंबर क्वेश्चन, एक क्वेश्चन जो है एक मार्क्स कैरी कर, कैरी करेगा, जिसमें कि 80 क्वेश्चन आपके सब्जेक्टिव रहेंगे और 20 क्वेश्चन आपके जो रहेंगे general aptitude, general awareness, basic computer से रहेंगे। टोटल हंड्रेड क्वेश्चन आपके रहने वाले हैं। इसमें किसी प्रकार की कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं, नो नेगेटिव मार्किंग यहाँ पर ऑलरेडी मेंशन कर दिया गया है, यानी कि आप 100 के 100 क्वेश्चन कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर मिनिमम क्वालिफाई मार्क्स दे दिए गए हैं। Thirty three percent you are और ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट्स के लिए रखा गया है, thirty percent O B C candidates के लिए रखा, S C S T P W D candidates के लिए ट्वेंटी फोर परसेंट रखा गया out of hundred. Application fees की बात करें तो एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पर कोई फीस नहीं पड़ रही है, यहाँ पर आप देख सकते हैं दिया गया है एप्लीकेशन फ़ीस नील यहाँ पर लिखा है, तो किसी भी प्रकार की कोई फीस आपको यहाँ पर नहीं देनी है। सिलेबस की बात करें तो सिलेबस यहाँ पर दे दिया गया है, पेपर वन और पेपर टू। पेपर वन में आपके सारे सब्जेक्ट्स के क्वेश्चन रहेंगे, इसमें आपको सारी डिटेल मिल जाएगी। उसके बाद पेपर टू में आपका जनरल एप्टीट्यूड, रीजनिंग वगैरह जो रहेगा इसकी इन्फॉर्मेशन दी गई है।
तो फ्रेंड्स, यहाँ पर पूरी अपडेट मैंने यहाँ पे कवर कर दी है, इंपॉर्टेंट डेट्स मैंने बता दी है आपको। आप आवेदन एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पर स्टार्ट हो चुका है, 20 जुलाई से स्टार्ट है और 9 अगस्त तक आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो जो भी एलिजिबल कैंडिडेट्स हैं फॉर्म को तुरंत भर दें। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।